मित्रो नमस्कार जैसा कि आप जानते हैं जन्सुलव पुस्तकाले के फेस्बुक पेज से इंदिनों मनु भण्डारी जी पर एक आगर का आजोजन किया जा रहा है इसके पुर्व में उनकी एक कहानी एक प्लेट सैलाब का नाट्टे पार्ट बरिष्ट रंग कर्मी सलीमा रजादवारा किया गया बारह जून को जो उनका वास्तविक जन्मदीन भी है कर लखनौ से इवा आलोचक शोध करता प्रिती अध्रवाल जी ने मन्नु भण्डारी जी के साहित्य में बाल किशोर मन के बिविध आयामों के परताल की और अपनी बात रखी मित्रो हमारे लिए यह खुशी की बात है कि आज हम सब के बीच आदर्णिया चंद्रकांता जी उपस्थित हैं जो स्वेंवे बरिष्ट रचनाकार है कई विधाओं में आपका लेखन है चंद्रकांता जी आप इस कड़ी में उपस्थित हुई हमारे लिए कुछ समय निकाला मनुझी पर अपनी बात रखने के लिए कुछ समय निकाला हम आपके हार्दिक आभारी हैं और इस मंच पर अपनी पूरी टीम की ओर से आपका हार्दिक स्वागत करते हैं मित्रो मनुभंडारी एक ऐसे सहज मगर सशक्त हस्ताक्षर हैं जिनके बारे में हम बहुत कुछ जानते हैं वे लगातार काफी सक्रिय हैं और कई एक विधाओं में उनका लिखन है उनकी रचनाओं पर चर्चित और उलेखनीय फिल्मों का निर्मान भी संभव हो सका है वे एक साथ जितनी लोग प्रिये हैं उतनी ही अपने साहित के भीतर धीरे से ही सही चुपके से ही सही उठाए गए विभिन विमर्षों के लिए भी जानी जाती हैं आपका बंटी महाभोज आदी उनकी ऐसी ही क्रिदिया हैं जहां एक रचनाकार की सघन दिरिष्टी का हमें इहसास होता है आज चंद्रकांता जी के बहाने हम यह भी समझेंगे कि एक रचनाकार अपने दूसरे रचनाकार को किस तरह हिर्दैंगम करता है और उसके जहन में वह रचनाकार किस तरह उपस्थित होता है चंद्रकांता जी की मनुभंडारी जी के साथ किस तरह की मुलाकाते हैं उनकी क्या बात जीत रही है और दोनों रचनाकारों के बीच रचनाओं का जो पुल है वह किस तरह का है चंद्रकानता जी जब मनुभंडारी जी से पहलीवार मिलती है उसके काफी पहले वे उनकी रचनाओं से रूब रूप हुई हुई है ऐसे में जब हम किसी लेखट से मिलते हैं तो उस रचनाकार की हमारे भीतर जो छवी होती है हम उस छवी के साथ मिलते हैं कई बार हमारी वह छवी टूटती है बनती है और फिर टूटती है और कई बार वह छवी जो नब होती है शुरू में ही आरंद में ही वह काफी समय तक या कहें अंत अंत तक बनी रह जाती है मैं जानता हूँ आप सभी लोग चंद्रकांता जी को सुनने के लिए बेवल है मैं भी आप लोगों की ही तरह उन्हें अधिक से अधिक सुनना चाहूंगा चंद्रकांता जी इस संबाद को आगे बढ़ाते हुए मैं आप से यही जानना चाहूंगा कि जब आप मनु भंडारी जी से पहली वार मिली तो उससे पहले उनकी किन कृतियों से आपका परचे हो रखा था और जब आपका प्रत्यक्ष मिलना हुआ तो एक रचनाकार की अपने भीतर बनाई गई जिस छबी को लेकर आप गई थी वहां आपने किस तरह की छबी पाई चंद्रकांदा जी सबसे पहले आप सबको मेरा नमसकार तकाले अरपन जी और सभी मित्र जो जुड़े हैं अब देखने पा रहे हैं तब को मेरा नमसकार मनु जी पर हम उनको मनु भी बोलते हैं बड़ी हैं उनका आधर सब्सक्राइब करते हैं वैसे मनु जी पर को से मिलने से बहुत पहले मैं उनकी कृतीयूं से मिले थी तब मैं हैधाबाद में ठी मेरा कृती हमें उसवक्त प्रति के बात से ही थोड़े समय के बात से उनका लेकन शुरू हुआ था उसक हमारे पास बड़े दिगज रशनाकार थे और आप तो जानते हैं कापी बड़े रशनाकार थे भीशम सानी थे और अमरत लागनागर थे श्वाग ये सब थे और महिलाओं में तीन महिला लेकिका हैं वो पटल पर छाय हुई थी आप कह सकते हैं सबसे पर थे उन तीनों मैं कृष्णा सोगती जी उश्या प्रेमवदा और मनुबंदार थे नाम सबके जवान पर थे मैं सिक्ष्टी की बात कर रही हुई तो जहाए हम पढ़ते थे पढ़ना तो उनको था ही उनसे हमने हमने चाहे नसीख पर योगा पीड़ी ने जरूर मदवर्गी जीवन ले लिया है मनुझी ने भी मदवर्गी समाज परवाद जो स्थितिया है जो बदलाव को दौट को शुरू हो था Đर जो शिक्षित महिलाएं थी और जो आर्थिक रूप से सौतंदर थी उनमें जो बदलाव आ रहा था उसकी कहानिया ही एक तरफ परंपरावादी आप कैसे देश्यावदे दरा स्थिरी भूत महनिता हैं, वो थी, दूसरी तरफ से बदलाव की प्रपया शुरू हो गई थी, तो उस समय माहनु जी को पढ़ना हमें बड़ा अच्छा लगा, क्यों हमने कई बाद में भी असी तक तो मैं हदर बाद में तो तब उसके पीश काफी उनने डिखा था, आपका बंटी था, आपका बंटी तो बहुत ही बिसिग हुआ था, कहानियों तो बेशुमार थी, और एक कहानी तो में बहुत पसंदा है, जिस पर आप जानते हैं, फिल्म भी बनी थी, रजनी घंदा नाम से, वे भी सच है, त तो काफी कहानी और भी घुटें था, उन्होंने कई चीजें दिखाई हैं, वो खेर, बाद में हम बात करेंगे, अभी मैं आपसे कहना चाहती हुआ, कैसे मैं उनसे मिली, पहले बैग्ग्राउंड तो था, मेरे पास काफी कहानी आथी, आपके बंटी था, महापो इस तो त । मैं असी कि दार में, दिली आ गले में, कई संस्ताओं से जोतों हुआ, एक नरेंदर को we can, दो का मां लेका हिए, उनकी संस्ताती लेके मंच नांसे, गौनूअब lilacमा नाम से मच कौला था, Greater Galashman, मैं भी Greater Galashman रहती हुए, यह उन जो था,idman e block. तो वो हमेरे पास आए बोले हमान से जुरूंड तो मुझे अच्छा लगा जुना क्योंकि नए थी, तेरा साल है विद्धाने के बाद, तो उसमें मुझे ध्याने कि महा में मिली कि विशुर्षाइनी जी भी आये थी, बावानी भाई भी आये थी, शहर्मनू जी भी आये थ आपनी मुलाकात नहीं थी, मैं तो परिशे इस तरह कर नहीं हुआ था, पर मैं उसे पहली बार मिली दिनिस नंदिनी डालमया की गर्व, दिनिस नंदिनी डालमया को बहुत बढ़ी रचनाकार थी, उनका भी अपना एक संस्तात है, रिचा नाम से, हम भी जुडे थे उनसे तो वहां पर निर्मला जयन आते थी, नाम राशन भी आते थी, काफी बड़े रचना का प्यार थी, तो मुझे वही पर पहली बार मैंने इसको मनुझी को देखा, मनुझी पहले देखने में जो छेवी हमारी बन्ती है, वो छेवी तो एक मजबूत छेवी होते हैं, हम चाहते जंद्रकांता जी, निवेदर है, थोड़ा हुचा बोलें, आवाज कुछ कम आ रहे है, थोड़ा हुचा बोलें कि पया, तो पहली मुलाका जब दिनिश्ननी की घर में हुई, तो कुछ बड़ी सहज और आत्मी लगी है, उनमें ऐसा कुछ भी ने था, धंशा होता है, बड पहले पहले थोड़ी पायवारिक बात एक हो गई, तो बाद में थोड़ा ब्रचनाउं के बारे में बहुत जादा नहीं हुई, और पहला जfähला होता है, मुझे लग तो उसाई प्रभाव होता है, वो प्रभाव बहुत अच्छा लगा मुझे, मुझे लगा, अरे इतनी Сह इतनी सरलोर आग्मी हैं, बिलकुल तेवर नहीं, किसी तरह कर नहीं, तो ये मेरी पहली उनकी छवी जो मेरी दिमाग में थी, बाद में कई बार क्यूंकि मैं छे साल फिर दिली में थी, तो कई बार मिलना हुआ, संगोस्टियू में हुआ, संवाद नाम से कुछ मंसल के गोस् पचपन के आसवाद, इकावन से ने शुरू किया था शाय, पचपन के तो, पचपन में उनका एक कहनी संग्रे भी आया था, तो उस दौर में, उस समय जो समाज की स्थिती थी, वो बदलता हुआ समाज था, संकरमन काल तो हमारी यहां कई आते हैं कराओ, आज भी संकरमन का रही थी, तो उस वकत परिवारू में एक अलग परिद्रिश्टा, एक अजीब सी तनाव की स्थिती थी, महिलाएं जो पहले हम कह सकते हैं, more or less, असूरी पचा थी, घर में ग्रह लक्षमी, जो भी करती थी, जो भी घर के काम काज करती, माँ, बहन वगर उस तरह जानी जात तो उस वकत उन्होंने ज्यादा तर जो उनकी कहानिया है, मैं देख रहा है, उस वकत मद्वर्गी कहानिया है, एक तरफ बदलाव की आकरंग शायप, स्रिया जागरूप हो गई है, और दूसरी तरफ परंपरा का भोज है उनकर, मुझे लगा कृष्ण सूपती में वो भो पने शुदा से लिखा उन्होंने, मित्रो मरजानी, मित्रो मरजानी बड़ी दबंग है, उसके साज ही बचा बचा नहीं होता, ग्रहस ने, वो चाहते ही परवार बड़े आगे, तो वो हमेशा बहु को कोस्ती रहती, क्या है वगर है, तो वो दबंग होकर बहुती है, इसे लगता, ज्यादा तर, आम, एक्सेप्शन को होती हैं कभी वे, पर ज्यादा तर यह था, उनका वेक्ति तो ही नहीं था, खास कर यह उत्तर भारत में मैंने देखा, डक्षिन भारत की बात मैं नहीं कर रही है, कश्मीर में भी था थोड़ा सा, पर उतना नहीं, जैसे कोई होगी भानपुर वाली, कोई होगी कानपुर वाली, यह कानपुर वाली है, यह वाली है, तो मुझे लगा, कोई लग रहा तो भी क्या है, हमारा भी तो कुछ, कुछ तो हमारा भी व्यक्तितव है, अस्तितव है, कुछ हमारा, तो मुझे लगता उस वप व्यक्तितव क आपने यह वाली वो, इसकी माँ, इसकी बहन, इसकी बेटी, तो मुझे लगता था उस समय था बदलाव का दोर, उसमें पहले वक्ति तो कि मैं रही उसके बाद पर अस्मिदा के प्रिशना रही, उसके बाद आपने अधिकारों के लिए लगने भी लगने, तो मनुझी का जो तर उस वकत जो मैंने पढ़ा था, मुझे ज्यादा तर लगा उनका, कि वो नई दिशा तो देना चाहती थी, वो श्री उनकी पक्षमें थी, उनका स्त्री विमर्ष थोड़ा अलग है, बाकी स्त्री विमर्ष से अलग ही, तो हम बाद बाद करने, वो पड़ी लिखी, मैं जो शिक्षित महिलाएं की और जो आर्थिक रूप से स्वतंत्र थी, वो कदम उठा रही थी, अब आपका बंटी आप ले लीजे, उसने विवासे शकुन संतुष्ट नहीं थी विवासे तो उसने दूसरी शादी कर ली, ऐसे बात नहीं कि दूसरी शादी नहीं होती थी, पर सहाईती में इस जिस तरह उनने उसका वर्णन किया, उस तमाम ओहापो के साथ, वो मनुजी में एक पाते बहुत गहरे जाती हैं स्री के मन में, अतल में क्या हो रहा है, उसकी आंतरिक्ता में प्रिवेश करने की, उनकी बहुत अदुद सकती है, यह में बहुत-बहुत स सहस्ता से, अलांकि वो कोई दंब नहीं करती, वो बड़े नारे भी नहीं लगाती, बलकि एक बार उसे प्रेश्न उठा था, आपकर बंटे के बारे में, एक बर यहां बताऊंगी, कि हमारे यहां एक संस्ता है दिली में, अभिवेक्ति नाम से, वहां भी उन्हों नहीं हम वहां भी आपके बंटे पर प्रेश्न उठे, किसी दे पूछा कोई सदेश्या नहीं, आपकी यह जो शकुन तो बड़ी बोल्ड है एक तरह से, कि उसने दूसरा विवा किया और बेटा था, तनाव तो थी बेटे और तो जाहर है बेटे को तो बाप भी चाहिए, मां भी च बाक्ष नहीं थे, बेटा जाहर है वो अपने पिता को मिस कर रहा था, तो उसने कहा आपने ये तो कहा, बेटे को तो देखा पर आपने शकुन की मांसिक स्थिती नहीं देखी, उसको ठीक हो सकता है, उसको थोड़ा सुख मिला हो, क्योंकि जो पहला जो उसने भोगा था, जो कुछ तनाव थे, उसे वो मुख तो हो गई, पर वो खुश क्यों नहीं रही, ये प्रिश्न बड़ा था, उसके उतर में उन्हें कहा, उन्हें कहा, देखो, तुम ये मत भोलो कि मैं किस समय में लिख रहे है, रचनाकार, जो रचनाई होती, वो समय का साख शरी होती है, ठीक है, उसका पुरननराव लूकन भी करते हैं, उसका परेक्षण भी करते हैं, पर वो उसके जूठ क्यों कहें, वो कहते हैं, अगर मैं उसको बड़ी क्रांतिकारी स्री दिखाए, बड़ी बोल उसको कुछ, ठीक है उसने डेजिज़ईंट लिया तो लिया, उसको तब भी उसको थोड़ा अंदर से क्या है, वो कुछ है जो उसको सालता है, उसको लगता है शायद ठीक हुआ या नहुआ, वो तनाव है उसके पीछ में, वो बोली मैं उसको नहीं, बहुत क्रांतिकारी नहीं लिखा सकते, मुझे देखना में किस काल में लिख रहे हैं, ये ब के पास तो अल्पना को बहुत बड़ा सामराज होता है एक तरह से, पर मुझे ये लगा कि वो बहुत गहराई से स्त्री मन है, मैं में जहांती है, और जो भी बदलाव है, देखे उनकी तरशन को एक कानी है, उसमें भी देखे, समाज बदल तो रहा है, स्त्री भी बदल रह जाकर भी वो कुछ पुरानी जो मानिताएं उनको उसकी धिमाग पर इतनी हावी है, वो उसको आसानी से छोट नहीं पाते हैं, तरशन को मैं जो वेटी, जो मैं तो आपको मानूं है कहानी है, मित्रों के साज में देखे, पहले उसको लगता है, वो ये दोस्तों के साथ क्य पूनितना जाती है, क्या करते है, पर कभी उसको लगता है, नहीं समय बदला है, मुझे इनको थोड़ी आज़ादे देनी चाहिए बच्छों को, इनको बड़ी उदार होकर, वो देती है उनको भुलाती है, घर भुलाती है लगओ तो बहुत भी इसको एक तरस से वे अपन क्या बात Mmm गई नई थी तो कई बार तो मी मज़ को बुला अटी हो गर आधरसर कार ही प्यार मनहार भी करती ह। कबhåMin वुज़ मुझे सबना करती हूं क्या है सबी किस्थे कुछ nailatoire आज भी होगे आज भी होगे मै motor maag jour इनका बहुत बारी अंकरनों उने किया है। बहुत ही रोचएक। तिर्शंगु. लटकती हैं तिर्शंगु के तरहें, कभी इदर-कभी उदर , कभी इदर-कभी इदर-कभी उदर.. उन्होंने बहुत पारिवारिक और दांपते जीमन की पारिवारिक भी और मुझे करता स्त्री की मन में जो कहते हैं उस वक्त हो शायद हम मांदे वो पुरानी बाते हैं आप छोड़िये सुल्टानाय का सपना उस अपने में देखती हैं पर उसकी साथ कदम चल नहीं पार उसक आगे जाना चाहते हैं को एक कारम पीछे तो वो बड़ी दांदात्म स्तिते हैं कि खास कर्मानी मानोदी में देखी हैं वो बहुत चाहती हैं अब उनकी कहने लीजे आप जिस वर रजनी गंदा फिल्म बे बने ये भी सच है अब देखे प्रेम प्रेम बेसिकले को प्रेम करते हैं तो पर दो व्यक्ति जो होते हैं स्त्री भी व्यक्ति ही है तो उनकी अलग सभाव अलग होते हैं तरीके अलग होते हैं तो में नहीं कहते हैं अब स्त्री चाहते हैं उसकी बन में हो चाहते हैं उसको होने वाला पती पती बना नहीं है तो हमेशा ओपिस की बातें कर वो अपने दुनिया में मस्ते है, आज ये वाफिस का कान, वो है ये, आफ्रेटिंग है, वो है ये, तो वो भी अपना काम करते हैं, रिसर्च वगर भी करते हैं, तो ऐसे ही मैं दिखाते हैं, वो दौंद बड़ा रोचिक लगा मुझे का, और लगदा कि सच्विछ, हैसा ही ह उनके मन के कोने में घुसी है, वो दिखा कि इंटर्वीव होता है, कलकता में, जाती है इंटर्वीव, तो इस लड़की के, लड़की के पहले एक और प्रेम प्रसंट हुआ है, प्रेम करते थी एक लड़के से, ये जो दूसरा, जिसके साथ रहेगा, उसको बताने भी माता अच्छा, तो वहाँ जाओगी, तो वह भी वहाँ होगा, ये कहते हैं, नहीं नहीं, मैं उसको नफरत करते हैं, उसने मुझे दोखा दिया, कुछ इस तरह है, वो समझती है, मैं उसको भूल गई है, पर क्या वो सच मिच उसको भूल गई है, क्या वो सच मिच उसको भूल करेगा एक है नहीं नहीं उसकी बात मत करो मैं चाहती ही नहीं उसकी मादर लेना फिर वहां जाती है पहल चाहन से वह काफी कहानी है वह इराद इनके साथ किसी तरह वह उसको देखती है वह लड़का नाम के लिए नाम याद नहीं आ रहा है अभी जो भी है तो वह मिलता है उ पुरानी स्मुरतियां हैं, वो आती हैं, पर वो दिखाती नहीं, वो चाहती उसको एवाइड करना, पर वो किसेन की तर उसे निलता है तक, पर छोड़ने की मुलाकाती है, उसमें कुछ गहरा गंभीर नहीं लगता तक तक, बाद में वो इंटर्वी वगरा देती है, तो निक स्टेशन पर कहता है, उसकी हाथ पर हाथ रखता है, जाते होई, तो उसकी जो फीलिंग्स है, जो भावनाएं हैं, तो वो उभर आती है, पर फिर भी बात नहीं होती, पर उसको थोड़ा लगता है कि अंदर कुछ हाल चल है, क्योंकि प्रेम रहा है, वो गया नहीं है, इसकी भावनाएं फिर से लोटने लगी, उसे लगता ही अपना तो जितना इसमें था उतना संजाई में नहीं है, वो वन ही मन कंपेर करने लगती है, वाद में कानिया से बती है, तो अंदर को जब वापस आती है संजाई के पास, तो उसे, वो सोच दो पत्र लिखती कि ठी कुछ साधा मुझे समझता है, करीब है मन के, मेरे मन को समझता है, पर वो क्या देखता है, जो पत्र आती है, पत्र बताने यह नहीं बता है, वो मिलता उसे कि नहीं मिलता, पर वो डाखाने में तो डाल देती है वो पत्र, जब वो देखती है वो बात ऐसे सूचती है दिमा पूल लाता है उसके पास तो पीचे से आ जाता है तो एकदम उसका मन फिर से इसकी तरह मुड़ता है। वो सोचते हैं कि इतना तो नहीं है, मेरे लिए परवा है इसके मन, प्रेम भी होगा। वो बता नहीं सकता, बताता दिखाता नहीं है, यह आंता है। पर शायद उसकी चाहती है, उसके मन तक कोई पहुंचे, कोई उसके शून होता है मन उसको भर ले। वहां पर फिर अंतो अच्छा ही होगा है इसका। तो यह मन का द्वान पहले हम नहीं दिखाते हैं। अगर कोई प्रेम करते हैं तो गुनाह लगता था। और खास कब एक से करें तो दूसरे से करें। और मन उसकी दिखाया क्योंकि यह सौफभाविक है। और यह सौफभाविक है उसके कर सकती है। इसमें छिपाने की बात नहीं लगती है। तो यह सब चीजें बताई हैं उने। सुधा अरोडा भी आई हैं। सुधा अरोडा उनको ज्यादा व्यक्तिकत रूप से जानती है। मैं उनको एक रष्णाकार की रूप में ज्यादा जानती है। तो मैं एक पार जरूर कहूंगी यह मनुदी की बात। मनुदी को ये मैंने शायद आपको नहीं बताया, कि अभिवक्त ही संस्ता है यहां दिली में, वहां पर हमने उनको बुलाया थी, कि यह बंडी की बात में कर रही है, वहां पर प्रिष्णो तश्वीर है, हमने पचीस में जब यह रजद जयंती हुई थी उनको, पचीस साल से कि चल रहे है, संस्ता अपर ज्यादा होगे साल, तब तो कई साल और होगे है, तो उसको हमने आमधत किया था, यह थी ज Corn ऑकी बहुत वह बारिष्ट की थी तो वह आई थी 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 उसक वह थी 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 आज तो अज तो खर्वर्थ भिलकु भी तब्यदन की थी थीथ नह उसे मन से मिली, गले मिली, जो काफिय लोग मिरांदा वगर में रही है, उनके साथ के कलीच भी रही थी, इतने अच्छे से और हमारी वहां संस्थाबिक आती, उनसे कहा बहुत अच्छा काम करते हैं, सहायित को तुम आगे बढ़ाते हैं, नहीं तो पोलता क्या है, आप किसी discussion होता है, वाची, उसे रशनाकार को जानने का भी मौका मिलता है, और जो प्रशन होते हैं, मन उनका, किसी हट तक समाधार भी होता है, तो खेर, बहुत मन से मिली, मुझे उनकी इछेवी आज भी यादे, तब से मैं मिली नहीं से, एक बार मिली, जरू सुधा के साथ, यहा देटी रहती है, तो उनके पासन देटी, उस वापी वो बड़ी साथ, एक बात मैंने देखी उनकी, वो बहुत ज्यादा नहीं बोलती, कमचे मेरा इतना नहीं है, कि बहुत संभाद करते रहूं, लंभी चोड़ी बहसे करूं, ऐसा उसा संभद नहीं है, मेरा उनके साथ, पर बात करती है, बात अच्छे से करती है, वो मान देती हैं सभी को, और बोली कि खाना खाके जाओ, मैंने कड़ी बनाई है, तो हमने मान खाना वाना भी घाया, कहने का मतलब ये है कि एक सहजता सोफाव है, एक आत्मी सहजता, पर कोई शोर नहीं, कोई दिखावा नहीं, ये बहुत बड़ी बात होती है, आज कर तो चार अक्षे भी कोई लिखती है ना, तो पता निखास कर आज कर फेस्बूक पर ज़्यादा दज सबका तो खैर नहीं का होगी, बहुत ज़्यादा, दो चीज़ हम ने लिगे तो बस हम तो महान हो गए लिगे, ये महान था उनके म बहुत तम हो, ओ बात नहीं डेंगे, ये बात में बहुत एप्रिशेट करते हैं, आपको एक बात और बताओ, जो इंप्रेशन मेरे मनदे, ये 2005 की, 2006 की बात है, शूरिब भाला भी आ गए है, 2006 की बात है, जब हमें व्यासमान मिला था, दो मैंने कहा न, आपसे बहुत ज़्यादा आवन जावन हमार है नहीं थी, सबसे पहले मनोदी का है फिर अर्चना बतना का है अपों, कि बहुत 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 बला ही, मुझे बढ़े अच्छा लगा कि बड़ी लेख का जब करते हैं तो आपका अप्रिशेट करते हैं तो सिक पाइल हैं उनको पहले बिनना चाहिए था पर जैसा है उसमें हम ठीपनी नहीं कर सकते यह बाट हमें और उस रचना पर जो एक कहनी यह बी कुछ नाम से ही वह तो उससे बड़ी-बड़ी रचना महाबोश पर मिनना था, आपके बंती पर मिनना था यह और तो खैर यह पर वो पुरसकार के बिना भी पुरसकर थीन, क्योंकि लोगों के मन में बसेती, उनकी रचनाएं, उनकी पतानी कितने कितने एडिशन गुए हैं, आपके बंटी हो या आपको कहानिया हो, कोई भी चीज हो, कहानियों तो बहुत पसंद की जाते थी, एक कहान किस ते किस बोध गुटन, गुटन ने कहानी किस पर कर घुटती हैं, परिवारों के लग किया, तो वो भी उन्होंने दिखाया है, बहुत अच्छी तरह से, अकेली एक कहानी है, वो ही संबंदु में जो, संबंदु की तनाव, संबंदु की जो आईरिनिया होती है, जो डीप मन में जो आप कहते हैं, गहरा गड़ा कोड़ी है, उन पर वो पहुंचती है, तो यह बहुत बड़ी पात है, अच्छा लगता है, पटनाव, किस तरह वो पहुंचती है, मानमंद, गहरा ही होता है, तो मनोदी के साथ बाकी मुलाकाते भी जोटी बड़ी जो ने, मैंने आपको साफ कह दि कि बहुत आना जाना नहीं था, वो बहुत जादा आती जाती नहीं कि पता है किसी के आजाती हो पर हमारे साथ कि अवैसे कि जब डिली से मैं फिर भोनेशर चली गई त्वाँचे साल की, और अब हम यहां तीस साल हो गई, मैं यहां गोगाम एंगान, अब हर्यान भी हो रजयन आद आ गई तो उसने विकमार भी थी। पता q — रभाराव फ्टों में आया। तो पता थी। बैराल क्रिक दोशनी दूपकों विटेंड़ाय जब हमने उनसीं बुलाया था.. तब वो भी थी, मनुदी भी थी और सुनीता जाएंगी, फोटो पर शायद वो भी है, तो बहुत बाड़ी रचने का आपस में बहुत गुल्मन कर बोले थी, मुझे अच्छे भी हुआ, वो बच्ची की बच्चों की तरह उस दिपो बहुत जादा खुले, सब के साथ इतना कि अच्छा क्या कर रहे हो, कैसे क्या लिखाया, कैसे की, तो बहुत खुश थी हुए, हालांकि सेथ उन दिमों भी उनके अच्छे निम्ती से, बलकिन के साथ यो लगी थी थी, वो दवाई पावई का फैया लगी, फैया रहता हुए, मेरी दवाई का टाइम हो गया, मतलब इसका ध्यान था, आज थोड़ा जादा असौस्त है, जो हम प्रातना करते हुए, वो ठीक हो जाए तो यह ये, तो यह एक बात यहार जाते हूं से, उनकी स््तिरी विमर्च के बारे में बहुत बाते होते हैं, उनकी स्तिरी विमर्च पर लिखा है उनकी तनाव, उनका बद क्यों उनको मान में कुण धुठांध होते हैं, जैसे कि मैंने आपको कह दिया गुछ समय की पाद मुझे एक बाद जरूर अगर प्रेश्न किया था, श्याहद अग्रेटी महीं किसी में उनसे प्रेश्न किया था के शार मनें बता दिया को कि आप की सिर्फी कदम उठाती है फिसे यह बात करती है श्क्रमदर एक कदम बड़ा कादम था देटा भी उसके साथ है वह करांतिकारी नहीं है नहीं हो सकते हैं अगर में उनको करांतिकारी दिखा घए तो बड़ा जूट होता उस समय नहीं था करा खरसा शक्ता ही हुए, तो, ओकी, और भी अश्योगात्री, नमस्कार, सब में तुरू को मेरे नमस्कार, मैं मेरे ध्यान हट जाता है, आपकी तरफ निखती है, तो मैं बहुत ज्यादा उनका समीक्षा नहीं करते हैं, उनका स्त्री पक्स जो है, उसके बारे मैं बात कर रहे ह किसी ने उनको पोछा भाई स्त्री अगर आगे बढ़ी है, तो ठीक है, वो निर्ने ले तो उसमें क्षा मदाब, ये खासकर मज़बर की शिक्षित स्त्री की बात है, क्यूंकि सभी तो बहुत आगे नहीं बढ़ी जी, उसक तो बिलकुल नहीं, आज तो खेर आलात और तो दोनों परक्षें बड़ी हैं, दुख भी पाते हैं, सुख भी पाती हैं, पर इस्तिय तो बहुत बदल खासके, लोलाइजाशन जब सिरो तब तो बहुत ही अंतर आया है, बहुत ठसके से बात करती हैं, जो भी निर्ने लेती है, उसके लिए बहूत ज़ादा पच्टा तो कहने लगी देखो स्थladım três С friend his आ को सक्षम और जब आर्थे गुप से से सक्षम है तो उसको दबने की जरूरत तो नहीens लेकिन वो कहते हैं reading पहले आब सामानिकाम तो नहीं हो सक्कति असलिए प्रेशित असलिए कुरे उकिर हर अलग उलग प्रकाट लृग सबब्भाब विचारों क shoot तो वो बहुत पढ़ती हैं, अध्यान करती हैं, जरूर मन्ददी के बारे में बहुत जानती होगी, उसको पकड़ लीजी बोली, बहुत अची समय के गए, तो मैंने यहीं कहती हैं, उन्हें उतर दिया, उन्हें कहा, इस तरी को मैं मानती हूं, सश्यक्त है, उसा तंतरगी है लेकिन मैं उसको, जैसे हम कहते हैं, पिछला जो है, वो तो गया वो बेकार था, सब ठीक है, वो कुछ नहीं था, अपस्त्रियां ऐसे ही थी, तभी वीगुटी वी थी, वो है, यह कहती है, परंपरा से भी हमें कुछ गहन करना चाहिए, आज भी वो मानती हैं कि परंपरा, कोई ठेहरा वाताल नहीं है, एक सो तस्विन है, उसमें जैसे नदी कच्रा वच्रा भी बहा देती है, और नई नई नदियां भी उसके साथ मिल जाती है, सच जलने भी दिन सकते हैं उसमें, तो वो कहती है, उस्त्री अपने आप मिलने, अपने आप डिसाइड करे, उसे क् करना है, अपने चारों शाग आपर पशितियं यह जो कुछ परा नहीं सब्लब करना कोंब करता है, क्या कर चारों डे करती है, पर हूँ कि और पारंपरा में ऐसा कुछ है, जो फीर पीठ पीछे की रॉष्ञ पार्ञी भी है, आप किसी भी तरह जाएए, ऐसे द्रियान कि हमारे अपनाम लेने लेंगे तो आप पीचे से जाए मीराबाइद में जाए और आई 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 वह बड़े ठसके से जी हैं पर वह अलग समय अलग सितियां अलग वह तो खैर आज कल हम ज़्यादा जमीनी बात कर रहे हैं आधात हम नहीं लाते इसे जमीन पर जो हो रहा है है हो बहुत ज्याकर क्यों के आई बहुत ज्यादा जैसे हम डेवाज क्रूजा हो केटि다 यसाम में नहीं जाती यह स्कु्त निरने करें कि वह क्या चाही county है अगर उसे लगता कि मैं मेरा यही मकसद है लक्षी तो कौना नहीं चाहिए, क्योंको उसकी चैतना है, वो बहुत कुछ कर सकती है, उसके पास बुद्धी है, दिमाग है, वो काफी कुछ कर सकती है, अगर उस चाहे, आप मिस्तार कर सकती है, तो मुझे यह बात उनकी अच्छ पर भी ज्यादा उस पर लिखा रही है, जो अमेरे मधिवर की समाज में जो बदा वा रही थी, उसके तरह पुर्शू के रही थी नीतियां, किस तरह वो सहती भी थी और कभी विरूद भी करते थी, स्री स्री के काम कभी खत्म होते ही नहीं, कहना चाहती है, बहुत अच्छ है, जो अच्छे लगा मुझे यह कहना, आप कितने भी बड़ी लिखी हों, कितने भी बड़ी तनखा पाती हों, आपके काम खतम नहीं होते ही, ना घर के न बाहर के, बाहर के अलग तनव घर के, इसबर कुछा प्रयमता ने भी जैसे काम का जिसने के बारे में उनके तनव क दिखे नमस्कार, नमस्कार को टो मुझे यह हुश्छे Teow तो वो बहुत राजनी थीप है, ब्रेष्ट राजनी थीप है, कितने क्या चाले चलते हैं हमारे जो नेतागन है, थुलिस है कापी को चुछ में, तो वो किस तरह विजारा एक शोषन होता है, जो गरीब जाने, दलिथ हैं, उनकी क्या स्थिती है, किस तरह से महा भोज, वो भ वो लोकतंत्र है, उसका भोज मनाते हैं, लोकतंत्रिक जो स्केतिया हैं, उसकी जो आप कह सकते हैं कि बृत्यू कहीं, जो हमारे आदर्ष्टे, जो हम मानते थे, आजादी के बाद लोकतंत्र होगा, आप नई धवा में जिएंगे, हमारा जो भी है, एक स्वस्त समाज हो, म क्योंकि राजनी जी के चक्र ऐसे हैं, ब्रेष्ट इतना ब्रेष्ट अचार है, कि वहां पर एक बिचारा सीधा साधा इमादार आदमी जी नहीं सकता है, जीएगा तो दुख ही पाता है, क्योंकि उसके अपने असूल आदर शबूर नहीं चल पाता है, लेकिन फिर भी प् पर ज्यादा तर क्या हाल है, अब आज ही अगर आप देखेंगे, कोविड टाइम ही, आप देखें क्या हाल है, डॉक्टर बिजारे अपना काम तो करते हैं, अगर अस्पतालों में कौन से दुरगती होती है, पेशेंट्स की, मानावता कहा है, राजनीती में तो खैर लगत है, तब ही तो मुझे आज लगता है, जब वहां भोश पढ़ते हैं तो लगता है, कितना अंतर आया है, वहराल यह जो कोवियां होती है, रजनाकार्थी से आगे देखता है, लेकिन फिर भी यह अच्छी बात है, कुछ पात्रों में बता हैं, जो इमानदार है, यह ऐसा न और आपको क्या बता है, जाद अतर मुझे लगा, जाद अतर वही तनाव हैं, दौन्द हैं, पर स्ति आगे बढ़ी है, उनकी स्ति सशक्ति है, यह नहीं कि वो सब कुछ सहती है, जहने के बाद दौन्द हैं, तनाव हैं पर संगर्ष करती है, और शायद यही जीवन है, आप कुछ पाते हैं, अगर आपको, आपको कोई लक्ष है जीवन हो, आपको चाहते हैं, तो पाए ही पर संगर्ष तो जरूरी है, उसके बिना तो मिलेगा नहीं आपको तो मनुदी, आज भी ठीक हो जाए, मैं इश्वर से प्राथना करूंगी, वो ठीक हो जाए, तो हमार बहुत वली थाती है, उनसे बहुत कुछ सीखा है, नई रचना कारूं तो काफी सीखा है, तो ये भी मैं मानती हूँ, प्रभा भी बहुत है, लोगों पर रचना मानती है, बलकि किसी ने, आलांकि मैं तो मनुदी को मानती हूँ, बहुत मानती हूँ, वो तीनों महिला है, अब हमारे मनुदी हमारी हम चाहते हैं उठी पूंस्वास्ति में रचना रध होगी कहना कठन है पर फिर भी जो कुछ उन्होंने दिया है वह हमारे पास है उनकी जैसे सरल सहर सभाव के रचना कर बहुत काम लें इसलिए उनका सम्मान ज्यादा होता है जरूरी नहीं क्या भरबार उनसे मिले हर बार उनसे मिले अब फोन पर भी कभी बाब तो फैर फोन भी वह नहीं कर पाती है ज्यादा पहले फोन पर भी बात होती थी पूछती थी क्या कर रहे हो कैसे कर रहे है एक आत्मी देखी मैंने बहुत कुछ अगर वह करीब नहीं नही तो समान देना एक बड़े रचनाकार अगर दूसरी रचनाकार को जो उनसे उमर में भी छोटा है तो थोड़ा सा खर बहुत ज्यादा पर्क नहीं हमें, आम यह बड़े होगे वारिश्टू में आ गए हैं, तो फिर भी आम का समर करते हैं, आप रातना करते हैं, वो स्वास्त ठीक रहे हैं, और मैं समझती में समीख्षयाद करनी नहीं है, थोड़े उनके उचार जो, मैंने उनसे बात मुला कातों के दौरान उनसे पात हुए, उसी के बारे में पात करा हुए, और कोई अगर कुछ प्रश्न पूशन पूशना चाहते हैं, तो हो सकते हैं, गर ही तो गर की समझ्याओं से रूबरू होना बहुत है, वो तो है मनुझी की यादे हम से बाटने करें, घर परिवार कोई उनके मिलिया, और संबंधू को लिया है, बदलते संबंधू, क्योंकि देखी, पहले जैसे आप जानते हैं, मुझे लगता हमारे बच्पन में भी ऐसा था, कि इस तरहें बहुत ज्यादा नहीं बोल पाती थी, मुझे खुद अपना याद है कि हमारे पिताजी तो बहुत उदार थे, प्रफेसर थे, स्रेशिक्षा तो हिमायती थे, पर फिर भी गर में कुछ बाते थी जो लड़कियों के लिए मना है, वो नहीं करना है, क्यों मना ह हाला है कि मैं पिताजी हमारे बहुत सुधारवादी थे, कापी मान है उनका पूरा जबोकिश्म में, बहुत मानते हैं, तब ही कुछ थी, हमारे यहां कुछ रूड होती है, एक शब जरूर अच्छा है मुझे लगा स्थिनी रूड मानिता है, जो रुप गई है, वो हम पर छोड़ती है आसाने से हमें, तो पर धीरे दीरे उबरता है समय, आज तो बहुत बहुत बढ़र क्या समय, पर घर परिवार में सब कुछ सही सलामत आज भी नहीं हो, पर प्यास तो हो रहें, लग्कियां, उस्त्रियां आगे बढ़ गए इकाते, इसे भी इंकार नहीं किया तो मुझे लगता है कि मनुझे के बारे में पढ़ना ज्यादा अच्छा है, प्रिष्ण क्या करना है, उनको पढ़ी, आप कहते हैं कि साहित क्या करता है, समाधान तो नहीं देता, साहित आपको नई निर्मल वर्माजी के शब्द है, वो आपको एक नई रोष्णी में ले आ कम से कम आप देखते हैं, आप जानते हैं क्या है, वात अच्छा लगा मुझे, नई रोष्णी इस तरह से भी है, आज की इस तर लेखन को किस तर पर देखें, आज की रचनम, आज की लेखन को, वहीं लेखन तो हमेशा आगे ही बढ़ता है, वो ऐसा ने, पुरानी जामान की बातों आप आज नहीं करेंगे, मनु जी ने तो एक मनु जी देखे, तब से काफी बदलाव उने देखे, वो का पचपन में से उनका शुरू होता सथा है, उनका पहला कहानी संगराया था, और महा बोज बगर भी उनने लिखा रहे, यह नहीं कि वहीं तक सीमित रहे, औ उनने देखे, आप वही कहानी रजनिगंदा कहानी यह भी सच है, उसमें बोलते हैं, वो कहते हैं कि स्री के मन भी है, उनमें प्रेम करने के इच्छा कुई है, और बताती भी है, वो चुपाती नहीं है, पहले चुपाती थे, ओहो, दोशी समझती थे, अरे, मैं कैसा है, मै गलत कर रही हैं, तो उसको नहीं लगता, गलत कर रही है, तो स्वाभाविक है, प्रेमरी बड़ी स्वाभाविक सी चीज है, तो उसमें बोल काफी आगे भी बढ़ गए हैं, आज के लिखन पर मुझे लगता है क्या बात करने हैं, लिखते हैं बहुत समय बदाए, सिथिया परिवारों में बच्वारों में थे परिवारों हुआ से थे, थे कि बधिलाव में हमेशा क्या तरफ में पुरानी माननेता है दूसरे से नई हवा है तो धून होंगे उस है उस भून को बहुत अच्छी सिर्थ क्या है मुझे लगता काफी हद तक, कम से कम मद्दिवर, कम से कम शिक्षितवाई, मैं नहीं कहूंगे आज भी बहुत कुछ होता है, तो हालात बहुत खराब भी है स्त्रियों के लिए, वो सब मैं नहीं जाओंगे, अब हम सब जानते हैं क्या है, बलादका, शोशिंग, घर, बार, कि 근데 तो हालतों के बारे स्त्रियों कीअ में टोड़ा गाया मैंने क्या है, अगर उन में भी मेरे संस्वंदों में जो त्रिया हैं, पुरानी स्त्रियां भी हैंा मेरे माल भी बहुत पुरानी थी तो, बहुत जल्दी गुजर गई, पर वे विसाफिए बहुत पढ़ी रिकी नहीं थी एक कोई कोई था शुला कुछ थी सवाविवान था पने उनकी बात कहीं भी शायद मेरी प्रिश्णु में इसमें क्या हाशी की अबारते में रिका है तीन स्त्रियां है वहां है और मेरी बहन है जो बहुत चोड़ी हुआ मैं गुजब ही और मेरी सास जी बड़ी तो बड़ी राष्णु मेरे बच्पन में शादी हुई थी मेरी हिमत क्या थी मैं बो कुछ बात करती हुएं के बड़ी दो बेटे बात ही काति उनका अनुशाहसन था गरे और उन्का आखरी थी पर यहां पर मैं एक बात जरूर कहुंए स्त्री का अच्छा है घर में अनशासन आदर, वह सब भी चाहता है, वर कभी कभी स्त्री उस जो अधिकार वो लेती है, देता हैं कि खुद लेती है, उसका कभी कभी मुझे लगता वो सही इसे इसथिमाल नहीं करना, क्योंकि जब आपको अधिकार मिलते हैं तो आपके दिमाग में पता नहीं क्या बैठता है कि मैं जो कहूंगी सही करना वो नहीं होता मैंने अपने साजी के बारे में गिए थे काभी नुकसान भी बाया करा क्या हो गया क्योंकि ऐसे निर्ने उनने लिया और दोसुंती दोसुंती नहीं थी मैं जो हूं सही हूं तो मैं हूं सही हूं ये गलत है आप में पूरी रूप तरह से सही कभी नहीं होता बहराल इसे स्रीकिष्वतंद्रता में कोई फरक नहीं पड़ता पर जरूर जैसे मनुद्य ने कहा मुझे जरूर यह का, उसको आपनी चेतना अपने से चेतना तो है, विचार भी है, बद्धी भी है, उसको थोड़ा सा सोचना चाहिए, क्या सही है, अगर मैं कुछ कर रहे हूँ, ठीक है, मैं अपने लिए अगर रास्ता प्रशास कर रहे हूँ, क्या उससे दूस्म को तकलिक होती है, जान भूसकर को तक्रिक नहीं देना चाहिए, पर यहां अगर आपके बंटे में शकुर ने शादी की, तो उससे पर थीक, उससा नहीं पा रहे है, तो उसने दिनने ले लिया, तभी शाय तो कि बच्चे के लिए भी मन में है, उसको तो पिता चाहिए, अपने साथ काने के बार को अपने, पर नो तो कोई बार के बार के बार करना, उसे आगे तो हम बहुत बड़ गई है, अगर मुझे याद है रहा, राजय ल की और जी उस15 नहीं जाओंगी, वह का लाजय द्याब के तयो उसको प्लेखन धालितरा राजय च्जा, 8,11, अनों ने पहले तो कभी नहीं कहीं, वो सकता किसे मित्र के साथ बात के, मेरे साथ हमारे साथ में, गोश्ट यूँँ में, सबगोश्ट में, कभी उन्हों नहीं कुछ बोला, आलाग कि राज जंदर यादव जी अप तो सरगवासी हैं, तो कभी-कभी तो फुश बारतें वो क जब को सहते हैं न जब आपको सहं शक्ती एक हद से जीधा जब आपको बहुत ज़्यादा बोलते हैं वो पंता है दूर उबालें उस में निस पर यह गयां लिए उसमें पिर उनकी संयम हो दोगी है इस और हैं कर भूरी को गी जाहरी है वो आपके ने सफ एक जाहरके व हला हुआए। उप आप सतिनद्ता की सर्फ चेतस्त्री में, अस्मिद्र है उनकी अपन zij पी। भी जानती है मैं क्या हूँ, मैंने क्या किया खिया, कितने बलेगान किया है, पढ़िख के लिए, घर के लिए, कितना कुछ किया है, मैं उसमें नहीं जाओंगी, आप सब जानते हैंगे, जवाब तो देती हैं, चलिए, ये सब तो है, खामोश नहीं रहे, और ये मैं जरूर कहूंगी, कोई दूसरा होता है, शायद काटू होता है, काटू वो नहीं है, मुझे लगा वो काटू नहीं है, पर बात उटके से लिए, तुम्हें बहुत का मेरी भी सुरूर, मैंनों बहुत सुन चुकी तुम्हारी, कोई भी आज की स्त्री लेकर में, कोई क्षेतर अच्छूतर नहीं है, कुछ भी लिख सकती, अपने मन की भावनाएं, अपना संबंधू के बारे में, या जो विवा तुम्हारी पहले छुपा था अंदर, वो वक्त होकर और कंष्क, और क्यों नहीं कहीज है, क्यों नहीं कहीज है, उसøंसे बहुत है, में यहाँ जारूर कहूंगे, कहीं कहीं मुझे लगता है, यह अच्छा आरह वो गढ़त इसका civrk कहते है, प्रभा खेता ने तो कहाँ अगर हम अपने जखम नहीं दिखाएंगे तो आप कैसे जानेंगे, हमने क्या सहाई, अब कितना आप दिखाएंगे जखम, कितना आप कहेंगे, कितना आप छुपाएंगे, यह आप अंजर पर, आप जब परिवार की बात कर रहें थे, कि कुछ लोग तो मैंने देखा पिता, भाई, को घसीड देगे, मुझे नहीं लगता हुआगे, अगर किसी आपके साथ अन्या ही हुआ है, आप जरूर कहिए, पर मुझे लगता है, आप थोड़ा सहिय आंबरे, यह सहिय मानुदी से आप खसीफन पड़ेगा, उन्होंने सहिय नहीं चूदा है, बात कहीं है, पक लेकर भी हैं, टिप्स क्या देना भई, लेकर तो कोई सिखाता नहीं, लेकर कोई सिखाई नहीं सकता कुछ, हाँ, ये जरूर है कि आप पढ़ते हैं लेकर को, तो आपके वही महने कहा थोड़ा सा आपका विस्तार होता है, अनुभाव का विस्तार अधेर मनन से भी होता है, अनुभाव तो होते हैं, ये तो मुख्यबाद आपके अनुभाव हैं, आपके विचार हैं, आप किस सरह किस इशाली में आप लिखते हैं, कितना कुछ आप पहुंचा सकते हैं, किसी विपाठक कर, उसका महत है तो है ये, बद मुझे लगता कि आज कर शायद बहुत आज आप सिति एकदम से लिखो, नहीं, कोई भी सिति, मैं अगर आपी बात काओ, कश्मी की जो सितियां हैं, जो रही हैं, आचक बात की, समय लगता है, पहले उसको पचाने आत्मसाथ करने में, उसका हर कौन देखने में, उसके बार लिखिए, क्योंकि एक गुसा भी होता है, जो कुछ अन्या होता है, बहुत गुसा होता है, उस आक्रोश को आप कुछ देना है, पर उस तरह नहीं, ऐसे कुछ नहीं लगता है, जब दुबरह मुटू कीजिए, पर थोड़ा सा मुझे लगता है, सही नहीं की सर्वादे, ये कम से कम मनुजी की बात कर रहे हैं, त उन्होंने सहीं नहीं छोड़ा जहां तक मैंने उनको पाया है, जीवन में बहुत कुछ घटा, उनके की सब जान के, अलग भी रहने लगी थी, उतने दिन लिया नहीं बया, आपका अपना विचार है मेरा, आपका अपना तरीका मेरा, मैं दबूँगी, दब भी नहीं जाते हैं, स्री लिकन में मर्यादा कींता बढ़ा, मेरे ये कहना बड़ा मुश्किल है, मर्यादा का क्या आर्थ है, आप किसको मर्यादा कहते हैं, किसको नहीं देखिता के महांदा बहुत बदल गए है, क्योंकि कुछ तो विज्ञान नहीं, तक्निकी नहीं बहुत भी ऐसा था, आजकर वांदेरा नहीं है, और अगर गलती से किसी प्रेम किया, किसी ने तो डर तो रहता ही ताके प्रेजन न रहे को, आजकर वो डर भी नहीं है, तो नैतिक दाएं बदल गए है, उसकी बांदर बदल गए है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि करुना बदल गए ह प्रेम है, करुने है मानुई तक छतम नहीं हही बर जैसा के समय है मुझे लगता है आजकल मनुषी केंदर में नहीं हो, आजकल जो आर्थे गुवसे संपन है किसी कि देश्टी से शही वो राजणींती में समाझ में वी वो ठीक है, जो आजज भी दालितों की संपन हो बहुत लिखते हैं, तुल्जी रंग तो बजारे गुजर पर कापी अच्छा लिखते हैं, कापी अच्छी करती है हमारे सामने आई है, जो ने अपना दुख कहा है, मतलब ये आप कहिए कि जो बे-जुबान थे, उनकी जुबान आने लगे, वो बोलने लगे, और ये बहुत जरूर है कि उस वकत आपको अपना संतुलन खोना नहीं, आपको, देखे हर एक आपना सच होता है, सच कोई सनातन चीज नहीं, बस सच है, बस यही सच है, यही सच है, यही सच है, यही सच है, जो आपने माने दिखे आने पड़ी, यही सच है, आप एक से नहीं, दो से ब्रेम कर से तो भी आप्टें आपारने कितनी मानुईता बच्ची कितना सवहार्ध बच्चा है प्रेम है मातर शरीत कि सीमित महें बहुत मुझे लगता बहुत विस्तार देता है मैंने कहानी लिखी थी चुपी की धुन, वो पढ़िया, नहीं पढ़िया, तो यह नहीं है कि बस आपने किसी से बात की तो प्रेम किया तो हो गया, पहले जमाने यह भी था पर जो मनुदी का खासकर जब लिखा है उन्होंने, सवाल ने उससा तो खासकर बहु या बेटी भी किसी लड़की के साथ, जैसे उन्होंने का उस कहानी में तृशन को बहुशाया गया, उनको लगता है, क्यों जाती है, क्या करती है, शांको क्या करती है, घर में बुलाती है, अच्छा-चा, उद्दार बन की, चलो बुलाओ घर में बात सी करो मेरे सामें, और वहां भी ikle अओ है, एस समझ आती है, और उसकी बेटी है कहती, के मान कुछ तो मुझ पर पी छोड़ो, और आज किसली जानती हूँ, क्योंकि उसके अनुगवावका भी रिस्तार हुआ है आप यहां कुछ होता आप जानते हैं कौन क्या करता है अभी आपके प्रेजिडेंट कौन थे पहले प्रेजिडेंट अफे अमरिका के उनकी पाथ में यह निशानी होते हैं तो वो कहते हैं कि स्त्रियां मात्र घर के लिए नहीं बने हैं अभी अभी उनका वीडियो में ने देता तो कुछ समय पहले हैं आप ऐसा मत सूझे अच्छी गहनी है अच्छी पुत्री अच्छी बहन है उसके अलाव पर वो कुछ है वो अपनी उसकी अपनी एक अलग अस्मिता है उसका आदर करना अच्छी आज क्या चाहते हैं वो चाहते हैं आप मुझे भी मनुष्य माने मुझे क्यों खानों में भागते हैं जैसा आपका दिमाद मेरा भी है कोई कमीनी है मेरी दिमाद में तो उसको एक नाजर से देखो मुझे जरूरत नहीं है पोजने की मैं स्त्री जो देवी है सरस्थी लख्यमी है वो मैं नहीं हूँ मैं तो मानवी हूँ मनुष्य की तरह मुझे ट्रीट करो यह होना भी चाहिए मुझे लगता धीरी दीरी परिवतन कोड़ा है समाज में पर कुछ गलत चीजें भी आती है जुकि मैंने आपको कहा ना जब हमारे मन में गुसा होता है तो हम चाहिए हम भर्दा लें मन में चाहिए तो आप किसे भर्दा लेंगे पुरी से कैसे भर्दा लेंगे अरे वह आ बुरुष इतना नहीं बढ़ा है यह थे दुछ की बात मैं अधे लकाने मिझे लगता है नई पाहशिए मिभर्स बढ़ा है हमारे जमाने में मेरे जमाने में भी पुरुष ज्यादा काम में काते कैसमीय में तो नहीं ऐ तो मालिक सा sweetheart का स्त्री जो किसा जो भी को जाए नह मेरा जमाना भी गुजर गया, बड़े हो गया, लेकिन हमारे बच्चों का जमाना है, मैं देखती है, मेरा नाती है, चाहदी भी हो इसके, बहुत अच्छा लगता है, हर बात में हो अपनी बच्चे साहब, कोई काम हो करता है, उसके साहब पूछने हैं, मगर यह नहीं मेरे सा करते हैं, इतना प्रेम भी कर देते हैं, बहुत जरह सा भी हो, बैटो बैटो तुम्हें तखले, मैं करूँगा, मैं करूँगा, वो पुराने जमाने के थी, मैंने कहा ना एक पांच साल है, एक्सेप्शन है, पर बहुत प्रेम भी करते थी, तो शायद उसे थोड़ा सा आश्यात मिंटी तो शायद के वह था हो गया थे, जो भी है मैं नहीं कह सकती, रची थी है, हमारी सास जी थी है, ढायर की पातर की, कासे कुछ बाते हैं, उनकी आई है, अनकी आई हैं मेरे, मेरे मा से कुछिछ बाते जजाद नहीं आई हैं, त 나 निम्हां को भी के बहुत थ तो थोड़ी चैविया है उनकी बाते हैं, आर्थ साल के तिने प्रभाव बढ़ते हैं, तो ठीक है, दबंग महिला हैं उस वकत भी थी, आज ज्यादा दबंग है, आज उनकी पास बल है, आर्थिक बल है, तो इसलिए वो थोड़ा, और फिर भी मुझे लगता है, कहीं कहीं, नाम तो नहीं लेना चाहते हैं, और मुझे कुछ लेकिकाउन ही, थोड़ा ज्यादा ही दिखाया है, देह के प्रेके आकरशन, है, देह के देह का एक अपना सच है, उसको आप नकार नहीं सकते, आम महीं कहते हैं, पर आप कहां तक कैसे उसका इसका इसका इस्तेमाल करते, अपकी चेहितना भी तो है, आप सोची, आप क्या चाहते हैं, इसलिको अपने आप, इतनी शक्ती है, उसमें हो सचती, आप मर्यादा को जो अर्थाद मानें, मानदेजी, मर्यादा तो यह है कि आप किसी का दिल मत उख रहें, आप अगर आप, यह मैं उस विस्तार में जाना कुछ अपने बाते भी आ सकती हैं, तो यह अपने आप सोची क्या ठीक है, मैं कम से कम दूसरे को दुख न पहुंचा, चाहे पूरुष हो यस्त्रे, पूरुष भी तो ऐसा लेखन करते हैं, पहले भी करते हैं, आज भी, मैंने एक, मुझे याद आई, अभी आपका समय हो क्या क्या भी है थोड़ा, क्यूंकि हम थोड़ा सब विशांतर भी करने लगें, सहित की बात करेंगे, मैंने एक उपन्यास पड़ा था, आमनी कायक अंतारे, चरन के शाय, बहुत अच्छा लिखा है उन्हों ही, पुर्षून के सोच में परवर्तन, आएगा, आएगा क्यो कुछ में, सब में तो नहीं, पर जो पड़े लिखे हैं मुझे लगता हूं में आता, काफी लोग हम आ रहे हैं, ऐसा महीं कैसे के नहीं आ रहे हैं, श्रेव अपने मन से, बड़े-बड़े पोस्टों पर हैं, हमारी कई बड़े लेकिक आए हैं, प्रतेक्षा हैं, बड़े नहीं लिखे हैं, बड़े लिखे हैं, अब एक का नाम लोगी तो दूसरी के साथ अन्याग होगा, नहीं लोगा है, तुदि में पढ़ती हैं, और नहीं लेकिकों पढ़ना भी बहुत अच्छा भी लगता है, देखती हैं, वो क्या लिखते हैं, किस तरह सोचते हैं, आपक उनका कंसेप्ट क्या है उनका, ये अलग है, वो मनुदी का कंसेप्ट नहीं जाओ, वो आज का कंसेप्ट है, आज वक्ती प्रेम है, आज प्रेम हो लाला मजनु प्रेम तो हमारे वक्त भी नहीं था, बहुत पहले था, पर वो नहीं है, वक्ती है, जरूरत के संबंद है, पर इसमें में एक बाद जरूर का हूँ, जरूरत के संबंद, शायद की विवश्टा है समय की, पर यहां भी आपको सोच नहीं, वहां पर कई पात रहें, आकांशा के कई तीन स्रियां को कुछ तीन नव्याद नहीं आ रहा, लड़कें कठे रहती हैं, अब रहती हैं, घर से दूर रहती हैं, उनको भी प्रेम की जरूरत पढ़ती हैं, तो कोई बुड़ा है, जावाने कोई कुछ, कोई फर्क नहीं पढ़ता है, यह बस जरूरत है, जरूरत है, इस हद तक की प्रेम को सीमित करना, ठीक नहीं, वह एक तरह से उसका आवमोलन होता है, प्रेम कहा होता मुह नहीं होता हुड़ी, कोई एक बंदर उसे कहता, अच्छा, वो कहता, मैं आपने बच्चों की शादी करूगा, तब तुमसे देवा करूगा, बच्चों की शादी करेगा, तब उस लगकी से शादी करेगा, वो पागल लगकी उसको धका मारके भाहर के उन्हें फेटी, मुझे बदाई, जो इस तरह से सोचेगा, तो ऐसे भी लोग हैं, और ऐसे भी कहाने लिखी जा रही हैं, पैना, ये तस्वीरे हैं, क्योंके ऐसा भी निखा जाता है, बहुत अच्छी चीज़ें लिखी जा रहे हैं, मैंने बारिश करकर जिक्र के अपने करेगा, उसमें ए शकुन की बंटी के साथ भी तो यही है, उसको दोनों चाहिए, दोनों साथ चाहिए, शायद एक बार ऐसा समय आए, मदू में ता, सुधा, आप सब का स्वागत हैं, आपका भी स्वागत हैं, तो समय बदलेगा, समय के साथ हमारे विचार बदलेगे, फूरा माहोर परमे कितना भी कठी नहीं, कठोर हैं, आजकल स्थी के लिए तो इतना आसा नहीं, कांटे पदबग पर हैं, लेकिन मुझे लगता है वो सामना करना सी गई है, मेरी आवाज कहानिया पड़ी, कई कहानिया, शर नागर दिनार पड़ी, वो कहानिया है कि उसकी परातकार भी ह लेकिन वो अपने को दोशी नहीं मानती, क्योंकि उसका हाथ नहीं हो, उसके इस्चा से नहीं हुआ है, और उस जो पहले खत्म होती लगे, वह अपा वित्रो, घरवाले भी कहते हैं, किसी काम भी नहीं हमारे, छोड़ो उसको, घरवाले भी छोड़ देते थे, बलकि कहाने, मैंने यहीं कहा है, एक लड़की जो बिचारी आतरवादी उसको ले गए, बिचारी पताना कैसे भी गोंदे, बचा लेकर वा आ गई, धूड़ते डानते, अपने, घरवाले भी निकल गे थे, निशकासन तो आप जानते ही कश्मीर में हुआ, वो टेंट हुमें थे कहां थे, कहां कहां से उनको ढूड़ती है, ढूड़कर आकर वो मिलते हैं एक टेंट में रहते हैं, वो काफी सारे टेंट है वो रहते हैं जाते हैं, बढ़ा अच्छा लगते कमसे कि मुझे अपना माता पिता मिल गया, मगर उसके गोद में एक बच्ची है, गरवाले इसक वो तो उनका तरपन भी कर चुए है, वो गई तो गई, हमारे लिए मर गई है, उसके लिए दर्वाजा नहीं खुला, मुझे सुधा का एक काविता है, एक दर्वाजा उसके लिए खुला रखना है, वो दर्वाजा नहीं खोल सकते हैं, वो पिचारी मा तो रोते हैं, पित अपने पाला है, खून के साथ सींचा है, मैं कैसे उसको छोड़ देती है, पर उसको शरनागर दीनार थे एका है, उसको जो बाकी लोगों भी दुखी है, उनके विसार भी बहुत जलुम हुआ, पर वो इतने निर्मम हो गए है, क्योंकि दुख में आदमी कभी-कभी बहुत दे निर्मम हो जाते है, वो शौर्थी हो जाते है, कि उसको अपना लाब देखता है, दूसरे कर नहीं देखता, इस तरह मानवता का शरन होता है, वो नहीं सूचती है, कि दुख्य की बाद आए है, इसको तो हमीं शरन देनी चाहिए, पर नहीं दे सकते, आवाज कहानी में जब भाची को लेकर आते हैं, उसके अंदर बहुत गुसा है, घृना है, तब तक उनको ठीक सेवा करते हैं, बाद में उसको पर भागती बागती है, बच्ची को पहुंचती है थोड़ा उनसे दूर, उनसे लगता है मेरे पीछे पढ़ेंगे तो मार देंगे, उसको छोड़ उस पर रखते है उसको बच्चे को ठंड लगते हैं, वो चीखती है, चिलाती है, तो क्योंकि जब आतकवाद के सातोर रहती है, तो बच्ची को मारना चाहती है, वो कहते हैं, नहीं, इस बचारी को मत मारो, इसको मत मारो, तो कहते हैं, नहीं, मैं उसका मूँ बांद दोंगी वो चुनिनी से जोर से उसका मूँ बाझत थे उस बिचारी की घुट जाती है आवाज नहीं करते। महदूबी है, हाँ महदूबू थिमने पड़े है शायर शार्ना करती है। तो उसका मूँ इतना बाझत थी उस बिचारी को सांस लेने में दिक्कत होती है। वो आवाज नहीं निकाल पाते, उसकी आवाज बंद करते, यह हमारे समाज कर था, अभी तो खैर मैं कहती है, उतना नहीं है, पर है, काफी जगे यह दिये, श्रू कि आवाज उठाने नहीं देते, पर वो उसको बच्ची पर रखती, तो फिर वो पुरा खोल देते, उसके, अच्छा उसके उपर खुब पानी recursालती है, उचलाव चाहती है, वो चिला है, जोए जोड़ से, कि घुटन जो अंदर है, वो बाहर निकालना चाहती है, यही है आज का स्री लेखन, जो द्रवा घुट है, उबीतर, वो बाहर निकालना आथ है, वो कैसे निकालते हैं, अपना सज है उसको वेक्त करने का आपना तरीकल है तो मुझे उमीद है कि लोग जानते हैं वो क्या कई पर आप सिखा नहीं सकते किसी और यह भी है कि आप जब श्रीर की बात करें लेखन की बात करें जब मदू मेरे सामनी है इस वकृत तो लेखन का दाइरा भी बढ़ा रह लिखती है, आते हैं बाद भी नक्सलियों के किस बीच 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 आकर लिखती है, तो स्रिय अब तो घर में बंग तो है नहीं, वो तो मनु दिनी उसको पहले ही निकाल दिया था घर से, नौकरी के बाहर नहीं, तो अब बहुत आगे बढ़ गई है, तो हर शोषक, जो भी अब तो है, उसके पक्षमिस भी खड़ी है, यह अच्छी बाद है, कोई भी हो, काउँ का हो, समाज का हो, किस दलित का हो, तो यह एक मैं बहुत आज के लेकर मैं यह देखती है, पर यह मनु जी ने मिजब मैंने कहा स्थीकर परवार ही नहीं, यह महाबोज का आने है, उसम मैं राजनीती भी है, दलित भी है, दलितों के साथ अट्याचार भी है, पर साथ में कुछ पात रहें, तो थोड़ी उमीद दिखाते हैं, जो इमाजदार है, तो मतलब कहने का यह है कि अभी भी मानवीता में विश्वास भरकरा रखना है, हालां कि काठी नहीं, बहुत है, जो बड़े समीखशक हैं, तुमने काता से लिखा, वहां तो मारा मारी ही है, वहां कुछ क्या का हूँ है, उसमें कौन सी रोशनी दिखाऊ, जब चारू तरफ काली वर्प कहानी मेरी परी, चारू तरफ अंधिरा है, कोई किसी कन नहीं है, इस तरी खाली दे है, उसको बोगना, चिथड़ा करना, मारा है, अब मैं है, कहां से संध निकाली है, लेकिन लेकर ऐसा तो उमीद करते हैं, आपको तो दिखाना है इसमें, क्या दिखाऊं पर, शर्रण कर जिना तो मैंने दिखाया, उसका पिता है विचारा, कहानी तो महीं खत्म होते हैं, उसको निक निकाली है, तो मैंने यह नहीं बता है, वो कहां गया, क्या गया, और कम से कब मैंने एक संध शोड़ी बच्ची के पीछे जाता है, बचारी इतनी दुखी है, कम से कब मैं तो उसके मादद करूं, कुछ तो महानवीता उसमें बच्ची है, तो हम लोग, कहीं लोग नमीज यह तो मने जोड़ा है इसको, मैंने का शायद लेखक जोड़ता भी है कभी, क्योंकि उमीद करता है, मनुष्टा बच्ची रहे, अगर आप इसे जोड़ना कहें, मेरे एक बड़े क्रिटिक है, कश्मीरी है, क्यों मों कश्मीरी करें, उनने बड़े तारीफ की शना कर देन आज हम भिरकुल पता नहीं कैसे रोबोट होते जा रहे हैं, मुझे लगता साहिट आपको सांवेतन शीर बनाते हैं, और कुछ बनाए न बनाए सांवेतन शीर बनाते हैं, रिष्टू के प्रति सजग, वैरा रिष्टू के प्रति हमारे मनुदी भी बहुत सजग है, और अ मकसद समीक्षा करना नहीं है, मेरा मकसद एक ऐसे देखी का बहुत सहज, आत्मी, सजग वो जानती है, समय के आवास उठाती है, और द्वांद भी जानती है, जो परंपरा का आदर भी करती है, पर जो कुछ रूड मानिता हैं, उनका उलंगन भी करती है, उनका समाज की राष्टर की उमीद हैं, कुछ पुरुष भी है, कुछ वक्ति भी है, तो मुझे लगता है, पनितरा अगरवाल, बहुत बहुत आपार आप लोग का, आपने सुना, तो मुझे लगता है, मुझे आप से इजाजर लेने चाहिए, ठीक है, क्योंकि प्रेश्णों का कुछ आंत नहीं होता, आंत में तो हमें अपनी समझें खुदी सुझे ने हैं, मुझे हमीशे निर्मलवर्मा जी यादा के, वो कहते हैं, समाधार, हम समाधार नहीं दे सकते, वो आपको खुद डूढ़ आप से आप इजाज़द लेने, मुझे घिख रहे हैं, आर्पन ज बहुत अच्छी और सार गर्वित चर्चा रही चंद्रकांता जी आपके माध्यम से और मन्नु भंडारी जी पर केंद्रित इस वक्तेब के साथ हमारी कई साथी रचनाकारों ने कई दूसरे जरूरी और समकाली महत्र के प्रश्णों को भी उठाया जिसका आपने बखुबी जवाब दिया आज भी तज़े मेरी आप ठीक हो आप से बाब करें ठीक हो चाद्रकांता जी आप संचालक का या आयोजक का काम आसान कर देती हैं क्योंकि लगातार धारा प्रवाह और विशय से बिना भटके पूरी बात जीत सुन्योजित तरीके से संपन करती है और अपने साथियों की तरह मैं भी आपके उस वक्तब में डूब गया निश्चे ही मनु भंडारी जी पर एक बड़े रचनाकार पर एक दूसरे बड़े रचनाकार का यह वक्तब लंबे समय तक याद किया जाएगा और रचनाकारों की इस साजेदारी का हर जगह स्वाज़त होगा आज की शाम हम लोग मनु जी को याद कर रहे हैं और हमारे तमाम साथी रचनाकार और मित्रगर्ण इसके साथ जोड़े हुए हैं यह हमारे लिए बड़ा सुख़द है मित्रों आप जैसे साथियों के माध्यम से ही जनसुलव पुस्तकाले के कारिक्रम सफल हैं और हमारी कोशिस रहती है कि हम अधिक से अधिक आपके आकांचाओं पर आपके मापडंड पर सही उतर सकें उस दिशा में कुछ कारे कर सकें आप जानते हैं कि मन्नु भंडारी हमारे समय के उन रचनाकारों में हैं जो जब अपनी इवावस्था की और बढ़ रही थी तब देश आजाद हुआ था आजादी के स्वप्न के साथ एवा रचनाकार अपने अपने हिसाब से अपने स्वप्नों को आकांचाओं को और बराबरी के उद्देश को चित्रत कर रहे थी मनुभंडारी हिंदी की उन अग्रणी रचनाकारों में हैं जिन्होंने इस्तिरी मन को परिवार को बखोबी समझा उसके अंतर द्वंद को भी द्वंद रहित होकर उकेड़ा स्वेम राजेंद्रियादव इस बात को मानते थे कि मनुभंडारी जी की कहानी यही सच है एक ऐसी कहानी है कुछ पहली कहानियों में से एक है जिन में इस्तिरी के एक साथ एक समय में दो तरह के प्रेम को इतने सुन्दर तरीके से दिखलाया गया यह सगहन और सहज संबेदंशील द्रिष्टी क्रमशच आगे बढ़ती है और मनुभंडारी जी के लिखन में परिवार के साथ या उसके बरक्स समाज, राजनेती, नौकर शाही, भरष्टा चाप, तमाम दूसरे कारक, तत्व हमारे सामने आते हैं जिस पर आज चंद्रकांता जी ने विस्तार से अपनी बादचित रखी यहां तमाम बरिष्ट, सहितकारगन और दूसरे साथीगन उपस्थित हैं, आप सभी का हार्दिक धन्यवाद और कल के लिए साथियो, सुधा अरोडा जी यहां उपस्थित हैं, उन्हीं की इच्छा थी, उन्हीं का निदेश रुआ, कि लंबे समय से मनु भंडारी जी के साथ, जो उनका ध्यान रख रही हैं, और जिस तरह से नर्सिंग कर रही हैं, उनकी देखवाल कर रही हैं, और रचना जगत में भी कुछ सक्रिये हैं, हम उन रतना सिह को भी यहां पर बुलाएं, कुमित्रों, कल मनु भंडारी जी की देख रेख में, लंबे समय से अपना समय दे रहीं, रतना सिह हमारे साथ होंगी, और वे मनु भंडारी जी के कई पक्षों को, उनके वर्तमान को हमारे साथ साजार करेंगी, आप सभी साथे करने आउंपस्तित रहे, आपका हर्दिक धन्यवाद, चंद्रकांता जी, आप समय निकाल सकीं, इसके लिए आपका भी शुक्रिया, शुबरात्री मित्रों, तब को नमस्काराइब,